बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ हरे मटर के पकौड़े। हरे मटर के पकौड़े बनाने के लिए मैं यहाँ पास 250 ग्राम के अप्रॉक्स हरे मटर के दाने ली हूँ। मैं यहाँ पास ताज़े मटर के दाने ली हूँ। आप चाहे तो फ्रोज़न मटर का भी यूज़ कर सकती हैं। मटर के दाने को मैं एक गिलास पानी में हाफ़ टी स्पून के करीब नमक देकर इसे बॉयल कर ली हूँ। अगर आप फ्रो, फ्रोज़न मटर यूज़ कर रही होंगी तो फिर उसे बॉयल करने की ज़रूरत नहीं है। थ्री टेबल स्पून के करीब बेसन चावल का आटा टू टेबल स्पून के करीब। अगर आप के पास चावल का आटा नहीं है तो फिर आप कॉर्नफ्लोर का भी यूज़ कर सकती हैं। दो हरी मिर्च, पाँच से छः लहसुन की कलियाँ, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, वन फोर टी स्पून हल्दी powder, chaat masala powder half tea spoon. यहाँ पास मैं ग्राइंडर जार ली हूँ, मैं यहाँ छोटे वाले जार ली हूँ। इसमें ज़्यादा अच्छे से पेस्ट बन जाएगा इसका। अब मैं मटर के दाने को जार में डाल दूँगी। अगर एक बार नहीं पिस पाएगा तो आप इसे दो बार भी करके पीस सकती हैं। मैं एक ही बार में इसे पीस लूँगी। अब मैं इनमें ज़ीरा डाल दूँगी, हरी मिर्च और लहसुन की कलियाँ, इन तीनों को देकर मैं एक अच्छा दर, एक दरदरा सा पेस्ट बना लूँगी। इसमें पानी देने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ज़रूरत महसूस होगी तो आप एक टेबल स्पून के करीब पानी दे सकती हैं। वैसे इसे ऐसे ही पीसिएगा क्योंकि हमें इसे का दरदरा पेस्ट बनाना है। ये देखिए, इसका मैं दरदरा सा पेस्ट बना ली हूँ। अब मैं इनमें डाल दूँगी ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो थे, हल्दी, नमक, चाट मसाला पाउडर, इन सबको दे, देकर अब मैं इनमें बेसन और कॉर्नफ्लोर भी डाल दूँगी। सॉरी, चावल का आटा, उसकी जगह आप कॉर्नफ्लोर का भी यूज़ कर सकती हैं। इन सबको देकर हम अच्छे से मिला लेंगे। ये देखिए, मैं सब, इन सबको अच्छे से मिक्स कर ली हूँ। इनमें डो की तरह बना ली हूँ। चूल्हा हमारा ऑन है। चूल्हे पर मैं एक कढ़ाई चढ़ा दी हूँ। इसमें मैं रिफाइंड तेल देकर इसे गर्म कर दी हूँ। आप चाहे तो सरसों तेल में भी इसे फ्राई कर सकती हैं। अब मैं इनमें पकौड़े को फ्राई कर दूँगी। मैं हाथों की हेल्प से छोटे-छोटे पकौड़े डाल रही हूँ इनमें।
कढ़ाई में एक बार में जितने पकौड़े हटेंगे उतने ही फ्राई करना है हमें, उतना ही डालना है। थोड़ा गैप बना कर करके डालना है पकौड़े को, ऐसा ना हो कि आपस में वो चिपक जाए। इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करेंगे। अभी तेल थोड़ा हमारा गर्म है तो अभी हम इसका फ्लेम जो है वो अभी लो रख, रखेंगे और थोड़ी देर में फिर इसे मीडियम फ्लेम पर फ्राई करेंगे। फुल फ्लेम पर फ्राई मत कीजिएगा, बाहर से ये फ्राई हो जाएँगे और अंदर से कच्चे रह जाएँगे। एक तरफ़ से ये हल्का फ्राई हो चुका है, अब मैं इसे पलट दूँगी। इसे हल्के हाथों से ही पलटिएगा। इसी तरह से हमें उलट पुलट करके फ्राई करना है। इसे हमें गोल्डन फ्राई करना है, गोल्डन ब्राउन। ये देखिए इसका कलर कितना खूबसूरत लग रहा है, गोल्डन ब्राउन का कलर आया है इसका। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लूँगी। सारे पकौड़ों को मैं निकाल ली हूँ। अगर आपको इस स्टेज पे तेल की और ज़रूरत महसूस हो तो आप इसमें तेल और ऐड कर सकती हैं। बाकी के जो पकौड़े रहेंगे वो इसी में फ्राई हो जाएँगे। अब इसी तरह से हमें बाकी के पकौड़े को भी फ्राई करना है। अब मैं इसे भी पलट दूँगी। एक तरफ़ से हल्का फ्राई हो चुका है। इसी तरह से हमें उलट पुलट करके इसे भी फ्राई करना है। दोस्तों, अगर आपको तेल की कम लगे तो आप तेल इसमें और ऐड कर सकती हैं। मैं थोड़ा कम ही तेल में इसे फ्राई कर रही हूँ।
ये देखिए पकौड़े सब हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं।
एक
अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे।
দুই।
पकौड़े को मैं निकाल लूँगी और गैस का फ्लेम ऑफ करके आपको इसे सर्व करके दिखाती हूँ। आप इसे हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं या फिर इमली की चटनी के साथ या सॉस के साथ भी आप इसे परोस सकती हैं। आपको जो सही लगे आप उस, उसके साथ खा सकती हैं इसे। आती हूँ ये कितने करारे बने हैं। ये देखिए मैं एक उठाई, आप इसका आवाज़ सुन रही होंगी। ये देखिए करारे हरे मटर के पकौड़े बनकर रेडी है। ये खाने में बहुत लजीज लगते हैं। दोस्तों रमज़ान आने वाला है, आप इसे इफ्तार में भी बना सकती हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो आप प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें।